Hello everyone, good morning, good afternoon and good evening. कैसे हैं आप सब लोग? दोस्तों मेरा नाम है मनेंद्र सिंह गोला और आप जुड़े हुए मेरे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल से। फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। अपनी वीडियो में आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले मैं आपको एक बात बता देना चाहता हूं कि मैंने अपना एक जो नया चैनल स्टार्ट किया है money management and health management, मैंने वहां पर जो है बहुत सारी वीडियोस को अपलोड किया है। उस चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप उसे भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। और आगे आने वाले टाइम के अंदर मैं वहां पर हेल्थ के रिगार्डिंग बहुत सारी वीडियोस को अपलोड करने वाला हूं। बहुत सारी बीमारियों से हम कैसे बच सकते हैं, किस चीज़ का इस्तेमाल कर सकते हैं जिससे कि आप अपनी हेल्थ को पूरी तरीके से मेंटेन रख सकें, क्योंकि हम एक ऐसे बिजनेस के अंदर हैं जो पूरी तरीके से मेंटली वर्क पर आधारित है, यानी कि स्मार्ट वर्क है। अब वीडियो में आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर मार्टी सर ने कहा कि हमारा जो आधा साल है वो पूरा आधा साल खत्म हो चुका है और मैं बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। मुझे पूरा विश्वास है कि हम एक बहुत ही बेहतरीन और महान जगह पर हैं। हम अच्छी तरह से जानते हैं कि हमारी ज़िंदगी में onpassive आ चुका है और हमारी ज़िंदगी कंप्लीटली यहाँ पर बदलने जा रही है। ऐसर ने कहा ऐसर ने कहा है कि यहाँ पर सबसे बड़ी चीज़ आप सब लोगों के लिए तैयार की जा रही है। ऐसर ने ऐसर के सामने बहुत सारे चैलेंजेस, बहुत सारी प्रॉब्लम्स को पैदा किया गया था, बहुत सारी परेशानियों को डाला गया था, यह देखने के लिए कि क्या यह अपने मिशन को पूरा कर पाते हैं या नहीं। मार्टी सर ने बताया कि उनके सामने बहुत बड़ी बड़ी परेशानियों को लाया गया था, लेकिन उन्हें खुद पर और अपने भगवान पर भरोसा था। आज हर प्रकार की मुसीबत से बाहर निकल चुके हैं। अगर हमें कहीं पर भी जाना होगा तो हमेशा ध्यान रखिए, इस दुनिया के अंदर हमें खुद पर भरोसा रखना ही होगा। शुरुआत में कोई भी काम उनकी योजना के अनुसार बिल्कुल भी नहीं हुआ था, लेकिन ऐ सर का यह एक बहुत बड़ा सपना था, तो वह तो अपने सपने को हाथ से कैसे निकल जाने देते। onpassive मेरी भी एक जर्नी है और आज इस जर्नी से मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ और आने वाले टाइम के अंदर ऐ सर के माध्यम से इस जर्नी के बारे में सुनना और भी अच्छा लगेगा। हम सभी लोग बहुत तेज़ी से ट्रैक पर आगे बढ़ते चले जा रहे हैं। ऐ सर उन सारी चीज़ों को एक दूसरे के साथ ज्वाइन कर रहे हैं जो आने वाले टाइम के अंदर हमारे पास होंगे। फाउंडिंग मेंबरशिप की पोजीशन हमारे लिए बहुत ही बड़ी पोजीशन है। शायद मैं इसके लायक ही नहीं हूं, लेकिन हम ऊपर वाले का धन्यवाद देते हैं और ऐसर का धन्यवाद देते हैं कि आज हमें इस पोजीशन के लायक समझा और हम सभी फाउंडिंग मेंबर आज ऐसर के साथ में हैं और उनका हर तरीके से साथ दे रहे हैं। मार्टी सर ने यहाँ पर बताया कि फैमिली में जब तक खींचातानी नहीं होती है तब तक वह फैमिली नहीं मानी जाती है। और रियली में ज़िंदगी वही है जिसमें उतार चढ़ाव, ऊंच नीच, अप्स एंड डाउन्स और इस सार, इन सारी चीज़ों के जो है प्रॉब्लम्स आती रहती हैं। इस दुनिया में हर किसी के पास आगे बढ़ने के लिए पूरी कैपेसिटी है, आप हर काम को संभव कर सकते हैं। सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि यदि आप खुद पर काम नहीं करते हैं तो आप लोगों को ठीक नहीं कर सकते, उनकी हेल्प नहीं कर सकते। यदि हम सोचते हैं कि पैसे से हमारी ज़िंदगी बदल जाएगी तो यह बिल्कुल गलत है। पैसा यहाँ पर हमारी ज़िंदगी को कभी भी नहीं बदल पाएगा यदि हम सिर्फ पैसे के बारे में सोचते हैं और बात करते हैं तो।
यहाँ पर हमारा सिस्टम हमारी ज़िंदगी को बदलेगा। पाँच साल पहले जो हमने सोचा था उससे कहीं ज़्यादा आज हमारे पास है। जिस तरीके से हमारी जर्नी मजबूत होती है उसी तरीके से हमें भी यहाँ पर मजबूत होना पड़ेगा। मार्टी सर ने आगे बताया कि बहुत सारे ऐसे लोग हैं, जब उनसे बात होती है तो वह उदास लगते हैं, हमेशा यही बात कहते हैं कि यहाँ पर कुछ नहीं होगा। मार्टी सर कहते हैं कि अगर वह कुछ अच्छा नहीं कर सकते तो ऐसे लोगों को चुप रहना चाहिए। अगर आप किसी की मदद करना चाहते हैं तो आप उनको अपलिफ्ट करिए, आप उनके अंदर हौसला जगाइए। मार्टी सर की उम्र इस समय चौंसठ साल की हो चुकी है। उन्होंने कहा, आपको क्या लगता है मैं बेकार में ही इन सारी चीज़ों को फॉलो कर रहा हूँ? मैं हमेशा लोगों की देखभाल करने में ज़्यादा भरोसा रखता हूँ। मैं हमेशा लोगों को एजुकेट करने में सबसे ज़्यादा भरोसा रखता हूँ। मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि लोग इसके बारे में क्या सोचते हैं। खुद पर भरोसा करना यह सबसे बड़ी जीत होती है, सबसे बड़ी बात होती है। और हम यहाँ पर ऐसे लोग हैं जो पूरी तरीके से ड्रीमर हो चुके हैं और हम बड़े बड़े सपने यहाँ से पूरे करने वाले हैं। मुझे पता है कि मैं कहाँ जा रहा हूँ। हम दुनिया के सबसे बेस्ट सी ई ओ के साथ में हैं। यदि आप वास्तव में लोगों को प्रभावित करना चाहते हैं तो आप लोगों को एकजुट करिए, लोगों को एजुकेट करिए, उनकी देखभाल करें, उनको ऊपर उठाएं। जब उन्हें आपकी ज़रूरत हो तब आप उनकी मदद करिए। आपके आसपास ऐसे बहुत सारे लोग होंगे जो आपको गलत समझते होंगे। जी हाँ, आपके आसपास ऐसे बहुत सारे लोग होंगे जो आपको गलत समझते होंगे। ऐसे लोग ना तो कभी आगे बढ़ सकते हैं और ना ही कभी लोगों को आगे बढ़ाने में जो हेल्प कर सकते हैं। हमें ऐसे बिजनेस में है हम ऐसे बिजनेस में हैं जो आर्थिक रूप से हमारे लिए हमारी ज़िंदगी को पूरी तरीके से बदल देगा। पैसे की हमारी ज़िंदगी में कभी भी कोई भी दिक्कत नहीं होगी। आप सोच रहे हैं कि ये सिर्फ एक नॉर्मल बिजनेस है, नहीं, यह एक नॉर्मल बिजनेस नहीं है। यह एक ऐसा बिजनेस है जो पूरी तरीके से एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी है। यह एक ऐसा बिजनेस है जो आपको पूरी तरीके से टाइम फ्रीडम भी देगा, मनी फ्रीडम भी देगा और सब कुछ यहाँ पर देगा और आपके सपनों को यहाँ पर पूरा करने में आपकी हेल्प करेगा। हम यहाँ पर पूरी तरीके से ड्रीमर हो चुके हैं। हम यहाँ पर ड्रीम देखने वाले बन चुके हैं। हमारे जो पहले सपने मर चुके थे वो सारे के सारे सपने जिंदा हो चुके हैं। यहाँ पर हमारे सपने ज़रूर पूरे होंगे, लेकिन हमें यहाँ पर इस जर्नी के साथ बने रहना होगा। हमें एस मुफारे सर के ऊपर भरोसा करना होगा। मुझे पता है कि हमारे एस मुफारे सर किस तरीके से यहाँ पर काम कर रहे हैं, किस तरीके से यहाँ पर सोच रहे हैं, किस तरीके से हमें यहाँ पर टॉप पर लेकर के जाना चाहते हैं। यदि आप वास्तव में लोगों को बहुत कुछ दिखाना चाहते हैं और अपनी लाइफस्टाइल को चेंज करना चाहते हैं तो आपको और हम सब लोगों को खुद पर काम करने की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि यदि आप खुद पर काम नहीं करेंगे तो आप सिस्टम को और अपनी कंपनी को और अपने बिजनेस को सही तरीके से बिल्कुल भी नहीं समझ पाएंगे। और एक सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ होती है कि यहाँ पर आपको अपने ऊपर काम करने का मतलब ये है कि आपको कंपनी के बारे में मैक्सिमम टू मैक्सिमम जो है जानकारी होनी चाहिए। अगर आपको कंपनी के बारे में मैक्सिमम जानकारी है, अगर आपको कंपनी के बारे में, प्रोडक्ट के बारे में जानकारी है, अगर आपको अपने सी ई ओ के बारे में जानकारी है, अपनी कंपनी के बैकग्राउंड के बारे में जानकारी है, तो इसका मतलब यही है कि आप अपने ऊपर काम कर रहे हैं, मतलब आप अपनी तैयारी पूरी तरीके से यहाँ पर कर रहे हैं। तो यह एक ऐसा बिजनेस है जो आने वाले टाइम के अंदर हमारी जितनी भी फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स हैं उन सारी प्रॉब्लम्स को यहाँ पे ख़त्म करने वाला है। पैसा आने वाले टाइम के अंदर हमारे लिए कोई भी बड़ा इशू नहीं रहने वाला है। लास्ट में मार्टी सर ने बताया कि हमने इस बिज़नेस को स्टार्ट करने के लिए करोड़ों डॉलर नहीं दिए हैं, इस बिज़नेस को स्टार्ट करने के लिए करोड़ों डॉलर, लाखों डॉलर नहीं दिए हैं, सिर्फ सत्तानवे डॉलर दिए थे और वो भी हमें वापस मिल गए। इसलिए हम एक ऐसे बिजनेस के अंदर हैं जहां पर बिना कुछ लिए अनलिमिटेड धन हमारा इंतज़ार कर रहा है। आप सोच के देखिए फ्रेंड्स कि यहाँ पे अनलिमिटेड धन यानी कि अनलिमिटेड पैसा, unlimited money, unlimited wealth, unlimited respect, यानी कि हर एक चीज़ यहाँ पर अनलिमिटेड होने वाली है। यहाँ पर हमारी जो लाइफ स्टाइल है वो भी एक अनलिमिटेड होने वाली है। तो यहाँ पर एक जो अनलिमिटेड अनलिमिटेड नाम का जो वर्ड है वो आपकी लाइफ में एक तहलका मचाने वाला है, जिससे कि आपकी हर प्रकार की जो प्रॉब्लम्स है वो यहाँ पर ख़त्म होने ही वाली हैं। तो इसलिए हमें यहाँ पर पूरी तरीके से धैर्य बना करके अभी रखना पड़ेगा। इसके बाद यहाँ पर क्रिस जॉनसन सर का नंबर आया और उन्होंने कहा कि यह एक प्रोग्राम स्टार्ट करने वाले हैं, लगभग आठ लोगों का यूट्यूब पर प्रोग्राम लाइव स्टार्ट होने वाला है। वह अलग अलग देशों से लोगों को इनवाइट करने के बारे में सोच रहे हैं। पाँच जुलाई को होने वाले प्रोग्राम में पाकिस्तान के वसीम अनवर सर और आयशा मैम को इनवाइट किया गया है। क्रिस जॉनसन सर ने आगे बताया कि ash सर के बारे में कहा कि उनका दिल बहुत बड़ा है, उनका दिमाग भी बहुत एक जीनियस है, क्योंकि जिस तरीके से वह सोचते हैं शायद हम उन उस तरीके से कभी भी सोच नहीं पाएंगे। बहुत सारे लोग उनसे कहते हैं कि आप हमारे भगवान हैं, हमारे मसीहा हैं, लेकिन Chris Johnson Chris Johnson sir ने जो है साफ साफ कहा है कि आप ash सर को भगवान बिल्कुल भी ना कहें। जी हाँ, क्योंकि भगवान और इंसान में बहुत बड़ा फ़र्क होता है। हाँ, ये बात अलग है कि यहाँ पर उन्होंने कुछ आज बिल्कुल डिफरेंट काम किया है जिससे कि हम मानवता के लिए जो काम करने जा रहे हैं, इसलिए लोगों के मन में एक फीलिंग तो ज़रूर आई है, लेकिन यहाँ पर एक भगवान का दर्जा आप बिल्कुल भी ना दें, क्योंकि भगवान एक अलग चीज़ है और हम एक इंसान एक अलग चीज़ है। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो उस कंपनी पर हंड्रेड परसेंट विश्वास करते हैं, उनको पूरी तरीके से भरोसा है ash सर पर और अपने सिस्टम पर। इसके अलावा दूसरी तरफ कुछ ऐसे लोग भी हैं जिनको जो सिर्फ अपनी प्रॉब्लम्स ही गिनाते रहते हैं, जो सिर्फ अपनी समस्या ही लोगों के सामने रखते रहते हैं कि मेरे सामने ये समस्या है, मेरे सामने वो समस्या है। तो यहाँ पे हमें अपने सिस्टम पर भरोसा रखना होगा, हमें ash सर पर भरोसा रखना होगा, क्योंकि ash सर वो काम कर रहे हैं जो पूरी तरीके से डिफरेंट है। अगर ये डिफरेंट नहीं होता तो कुछ लोग जो इनको आज भगवान के रूप में मानते हैं, जिससे कि बेसिकली वैसे तो उन्होंने मना किया है कि मुझे भगवान ना कहें, लेकिन बहुत सारे लोग कहते हैं कि आप हमारे लिए भगवान हैं, आप हमारे लिए मसीहा हैं, आप बहुत कुछ कर रहे हैं हमारे लिए, लेकिन तो आप देखिए कि बहुत सारे ऐसे हमारे फाउंडिंग मेंबर्स हैं जो पूरी तरीके से आंख बंद करके हमारे इस सिस्टम पर भरोसा करते हैं, और दूसरी तरफ कुछ ऐसे भी लोग हैं जो हमेशा प्रॉब्लम में फंसे रहते हैं, प्रॉब्लम को गिनाते रहते हैं। तो यहाँ पे एस सर पूरी लाइफ को चेंज करने के लिए यहाँ पर काम कर रहे हैं, हमारी पूरी लाइफ को चेंज करने के लिए, हमारी पूरी फैमिली को चेंज करने के लिए और हमारे पूरे भविष्य को क्रिएट करने के लिए जो कुछ भी यहाँ पर बन रहा है, आप ये सब कुछ फ्यूचर में देखने वाले हैं, क्योंकि इसी से ही आपका फ्यूचर डिसाइड होने वाला है। एस सर ने जो चीज़ बनाई है वह दूसरों के दिमाग को उड़ा देगा, वह पूरी दुनिया को बदल के रख देगा। बस इसके लिए आपको थोड़ा सा इंतज़ार करना होगा, इसलिए आप हमेशा पॉजिटिव चीज़ों पर ही अपना फोकस करें, हमेशा पॉजिटिव रहें और हमेशा धैर्य बना करके रखें, और जितनी भी प्रॉब्लम्स हैं प्रॉब्लम पे फोकस बिल्कुल भी ना करें। So stay tune in back office and ecosystem and very big business is coming. Thank you so much, have a nice day. We are so in it to win it. जीत हमेशा उसी की होगी जिसकी तैयारी अच्छी होगी।